Manali Beas नदी के किनारे बसी हुई बहुत ही सुंदर सी जगह, जो कि हिमाचल प्रदेश की one of the best and main tourist attractions में से एक है। एंड हर साल लाखों लोग यहाँ पर आते हैं इस जगह की सुंदरता को एंजॉय करने के लिए। तो आइए साथ मिलकर जानते हैं कि क्यों है ये जगह इतनी खास और ऐसा क्या है इस जगह में कि हर कोई यहाँ पर खींचा चला आता है, और जानते हैं कि कैसे आप सभी एक्सप्लोर कर सकते हैं Manali को।
So hey guys and welcome back my vlog channel again. मेरा नाम है परमदीप सिंह एंड आप सभी देख रहे हो Param on Wheels and ये वीडियो है Manali स्पेशल। जी हाँ, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Manali को लेकर। अगर आप लोग Manali Trip Plan कर रहे हो तो कैसे आप Manali को अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हो वो मैं बताऊंगा आप सभी को अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से। अगर मैं अपनी बात करूँ तो पिछले दो साल के अंदर सिर्फ Manali एक ऐसी जगह जहाँ मैंने सबसे ज़्यादा ट्रैवल किया है, वो भी हर वेदर कंडीशन में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी से शेयर करूँगा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस कि आप लोग कैसे Manali को अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हो एंड अपना ट्रिप मेमोरेबल बना सकते हो। तो मैं आपको बताऊंगा कि क्या बेस्ट प्लेस टू विजिट है Manali के अंदर, क्या ट्रैवल के ऑप्शंस रहने वाले हैं, क्या स्टेज के ऑप्शन रहने वाले हैं एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्या बजट होना चाहिए Manali को एक्सप्लोर करने के लिए। और उससे भी खास चीज़, भाई विंटर्स आ रही हैं तो स्नोफॉल या स्नो लवर्स के लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। कहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा स्नो देखने को मिलेगी एंड कैसे आप लोग लाइव स्नोफॉल एक्सपीरियंस कर सकते हो वो भी मैं आप सभी को बताऊंगा। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर से देखिएगा अगर आप लोग Manali Trip Plan कर रहे हो तो। एंड गाइज अगर आप लोग Manali Trip Plan नहीं भी कर रहे हो ना तो भी इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो के थ्रू Manali का एक वर्चुअल टूर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए without wasting any time let's get started. So guys सबसे पहले बात करते हैं Manali तक पहुंचने की। देखिए गाइज Manali तक पहुंचना बहुत ही आसान है एंड अगर बात करें डिस्टेंस की तो दिल्ली से अगर हम बात करें तो दिल्ली से Manali का डिस्टेंस पड़ता है somewhere around five hundred kilometres, जो कि आप चाहे तो अपनी गाड़ी से भी ट्रैवल कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहे तो Volvo Bus से भी जा सकते हैं। बहुत सारी अलग अलग कंपनीज की Volvo Bus सर्विसेज अवेलेबल है जो कि शाम के टाइम चार बजे के बाद रात के ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक रहती हैं दिल्ली के कश्मीरी गेट से। एंड अगर आप लोग किसी और सिटी से ट्रैवल करके आ रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप दिल्ली आ जाइए या फिर चंडीगढ़ आ जाइए, वहाँ से आप लोग Volvo बसेस ले सकते हैं। अगर आप लोग फ्लाइट से ट्रैवल करना चाहते हैं तो Manali का नियरेस्ट एयरपोर्ट है भुंतर का, जहाँ से Manali का डिस्टेंस पड़ता है almost fifty to fifty five kilometres, यानी कि एक से डेढ़ घंटा। तो अगर आप लोग फ्लाइट से आना चाहते हो तो Bhuntar is the nearest airport to Manali. So guys सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि रोड कंडीशंस की। देखिए हम सभी को पता है कि साल दो हज़ार तेईस में बहुत ही ज़बरदस्त आपदा आई है हिमाचल प्रदेश में एंड स्पेशली मंडी और Manali के हाईवेज बहुत बुरी तरीके से डैमेज हुए थे।
तो अगर आप लोग इस रूट पे अपनी गाड़ी से ट्रैवल कर रहे हो तो मैंने बहुत सारी वीडियोस अपने चैनल के ऊपर बना रखी हैं। मैंने वोल्वो बसेस में भी ट्रैवल किया है, मैंने अपनी गाड़ी से भी ट्रैवल की आफ्टर फ्लड। तो अभी करंट रोड कंडीशंस की अगर मैं बात करूँ तो मंडी के बाद, मंडी तक तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी ट्रैवल करने में। मंडी के बाद आता है पंडो डैम, जहाँ पे मेजर इशू है। ऑलमोस्ट पाँच साढ़े पाँच किलोमीटर का पैच है जिसमें वन वे ट्रैफिक रहता है अभी जब तक काम चल रहा है। तो मतलब इसमें आप ये मान के चलिए कि एक तरफ का ट्रैफिक रोकते हैं फिर एक तरफ का निकालते हैं, तो वहाँ पे आपको वेट भी करना पड़ सकता है। बट काम बहुत स्पीड से चल रहा है तो होपफुली अगले एक से डेढ़ महीने में काम हो जाएगा, तो वो दिक्कत खत्म हो जाएगी। एंड अगर उसके आगे हम बात करें और टनल क्रॉस करके हम जब आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पे भी कुछ कुछ पैचेस है जिसमें नेशनल हाईवे बहुत बुरी तरह डैमेज हुआ था, बट वहाँ पे कच्चा रोड कर दिया गया है कि ट्रैफिक मूवमेंट में कोई दिक्कत ना आए। तो एज सच अगर मैं अभी बोलूँ तो आपको इतनी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है अगर आप इस रूट के ऊपर अपनी गाड़ी से भी ट्रैवल कर रहे हो तो। सो गाइज ये तो बात थी Manali तक पहुंचने की। अब बात करते हैं Manali में बेस्ट प्लेसेस टू विजिट, या फिर हम ये बोलिए कि Manali के मेन टूरिस्ट पॉइंट्स कौन कौन से हैं। एंड एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए एक स्नोफॉल और स्नो कहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा मिलेगी वो मैं आपको बताऊंगा अच्छे से वीडियो के एंड में, तो वीडियो अभी तक देखते रहिए। सबसे पहले बात करते हैं Manali के मेन टूरिस्ट पॉइंट्स के बारे में। तो Manali में आप अपने दिन की शुरुआत कर सकते हैं सबसे पहले जाकर वशिष्ठ टेम्पल से, जो कि Manali से तीन साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर है। एंड ये एक वशिष्ठ गांव है, छोटा सा विलेज, बहुत ही सुंदर इसकी लोकेशन है। यहाँ पे होटल्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे, कुछ लोग यहाँ पे भी स्टे करते हैं क्योंकि यहाँ से पूरी Manali का एक बहुत सुंदर सा व्यू आपको देखने को मिलता है। वशिष्ठ गाँव फेमस है वशिष्ठ टेम्पल की वजह से। यहाँ पे जो मंदिर है बहुत ही पुराना मंदिर ये माना गया है, काफ़ी प्राचीन भी इस मंदिर को मानते हैं। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पूरा वुडन स्ट्रक्चर। एंड यहाँ पे आप हॉट वाटर स्प्रिंग भी देखने को मिलते हैं जिसमें आप बाथ भी ले सकते हैं। तो वशिष्ठ टेम्पल एक्सप्लोर करने के बाद आप लोग चले जाइए सीधा हडिम्बा टेम्पल, जो कि सबसे मेन लोकेशन है Manali के अंदर। एंड एक खास बात, the famous movie ये जवानी है दीवानी की शूटिंग भी यहीं पे हुई थी। गाइस हडिम्बा टेम्पल के आसपास का एरिया फोटोज और वीडियोस के लिए बहुत ही परफेक्ट लोकेशन है। बड़े बड़े पेड़ आपको देखने को मिलेंगे, ये जगह अपने आप में ही बहुत खूबसूरत है। हडिम्बा टेम्पल एक्सप्लोर करने के बाद आप लोग ओल्ड Manali की तरफ चले जाइए। ओल्ड Manali में आप लोग क्लब हाउस एक्सप्लोर करिए। क्लब हाउस में एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है जिसके अंदर आप लोग चाहे तो शॉपिंग भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे कुछ एडवेंचर एक्टिविटीज़ भी आप लोग एंजॉय कर सकते हैं या फिर रिवर साइड बैठ सकते हैं। तो एक क्लब हाउस बहुत ही परफेक्ट लोकेशन बोलूंगा मैं, थोड़ा सा चिल और रिलैक्स करने के लिए। इसके बाद आप लोग जा सकते हैं नेचर पार्क में। नेचर पार्क एक ऐसी जगह है जिसको बहुत ही सुंदर तरीके से मैनेज किया गया है, बनाया गया है। यहाँ पे आप लोग बैठ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। स्पेशली स्नो सीजन में अगर आप लोग जा रहे हो तो भाई नेचर पार्क जरूर जाइएगा, आपको एक अलग ही ब्यूटी देखने को मिलेगी। एंड गाइस एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, जब आप Manali एक्सप्लोर कर रहे होगे तो यहाँ की फेमस डिश जो कि है सिद्धू, उसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। चावलों की बनी होती है, इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स और सोया की फिलिंग्स होती हैं, बहुत ही टेस्टी होता है। सबसे खास चीज़ हेल्दी ऑप्शन है भाई। तो Manali जा रहे हो और सिद्धू नहीं ट्राई किया तो Manali घूमे ही नहीं भाई। मैं इतना बोलूँगा, अगर आप लोग फूडी हो ना तो इसको ज़रूर से ट्राई करना।
एंड गाइस देखिए, इतना घूमते घूमते शाम हो जाएगी, उसके बाद आप लोग पहुंच जाइए माल रोड। शाम के टाइम माल रोड जाने का अलग एक्सपीरियंस है, क्योंकि शाम के टाइम वहाँ पे लाइटिंग्स होती है, रौनक लगी होती है। तो गाइस शाम के टाइम माल रोड जाइए और वहाँ पे एक्सप्लोर करिए मार्केट, वहाँ पे आराम से घूम सकते हैं। वहाँ पे आपको एक अलग ही वाइब फील होगी Manali की। माल रोड के साथ ही आपको यहाँ पे तिब्बतन मोनेस्ट्री भी देखने को मिलती है, यहाँ भी आप लोग विजिट कर सकते हैं। एक आपको पीसफुल वाइब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। सो गाइज ये थे Manali के मेन टूरिस्ट पॉइंट्स। एंड मैं आपको जिसमें एक चीज़ ऐड कर दूं कि जिस सीक्वेंस में मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं, आप चाहें तो अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग इनको एक्सप्लोर कर सकते हो कि पहले आप लोग हडिम्बा टेम्पल चले जाओ, उसके बाद आप लोग वशिष्ठ चले जाओ, जैसे भी आपको सूटेबल लगे आप लोग इस तरीके एक्सप्लोर कर सकते हो। सो गाइस अब बात करते हैं Manali के नियर बाय प्लेसेस जो कि आप लोग बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते, जिसमें सबसे पहले नंबर पे आती है Solang Valley. Solang Valley is the famous tourist attraction near Manali, जो कि Manali से ऑलमोस्ट तेरह चौदह किलोमीटर के डिस्टेंस पर पड़ती है। यहाँ पे आप लोग एडवेंचर एक्टिविटीज एंजॉय कर सकते हो। स्नो सीजन में अगर आप लोग जा रहे हो तो यहाँ पे आप लोग स्कीइंग एंजॉय कर सकते हो। एंड सबसे खास बात, ये जगह फेमस है पैराग्लाइडिंग के लिए। यहाँ पे आप लोग पैराग्लाइडिंग भी एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पे पैराग्लाइडिंग का प्राइस रहता है साढ़े तीन हज़ार रुपये, जिसमें कि टेन टू फिफ्टीन मिनट्स का फ्लाइट टाइम होता है। एंड इसमें आपको रोप वे से ऊपर लेके जाते हैं। देखिए अगर आप लोग सिर्फ रोप वे की टिकट लेते हो तो वो सेवन फिफ्टी रुपीज़ के हैं यहाँ पे, लेकिन अगर आप पैराग्लाइडिंग के साढ़े तीन हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो आपको रोप वे की टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है, वो उसमें इंक्लूडेड होता है। तो यहाँ पैराग्लाइडिंग आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। स्नो के टाइम आप लोग यहाँ पे स्कीइंग कर सकते हैं, बहुत ही खुला ग्राउंड आपको देखने को मिलता है। So guys Solang Valley explore करने के बाद वही रोड जा रही है Atal Tunnel. आप लोग Atal Tunnel चले जाइए, जो कि टेन थाउजेंड फीट की हाइट पे बनी हुई नाइन किलोमीटर्स लॉन्ग टनल है। एंड जब आप इस टनल को क्रॉस करके लाहौल वैली में एंटर करते हो तो आपको टोटली डिफरेंट लैंडस्केप देखने को मिलता है, स्पेशली इन विंटर्स। एक्चुअली पहले क्या होता था, लाहौल वैली तक पहुंचने का एक ही रूट होता था जो कि रोहतांग पास से होकर जाता था। तो रोहतांग पास विंटर से बंद हो जाता था, तो लाहौल वैली और सिसु विलेज तक जाने की कनेक्टिविटी कट हो जाती थी। दो हज़ार इक्कीस में ये अटल टनल पब्लिक के लिए ओपन करी गई थी। इस टनल का बेनिफिट ये हुआ है कि आप लोग बारह महीने हर वेदर में लाहौल वैली विजिट कर सकते हैं। अच्छा, मैं इसमें एक चीज़ आप लोगों को ऐड ऑन करना चाहूँगा जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए गाइस, होता क्या है, विंटर्स में नवंबर के बाद से मान लीजिए जब भी हैवी स्नोफॉल होता है तो अटल टनल जाने के रास्ता कर देते हैं बंद, सिर्फ और सिर्फ फोर बाय फोर गाड़ियों को ही अलाउ करते हैं। क्योंकि देखिए होता है कि जब लाइव स्नोफॉल हो रही होती है या फिर रोड के ऊपर ब्लैक आइस जम जाती है तो नॉर्मल गाड़ियां स्किट मारती हैं, स्लिप होती हैं एंड बहुत बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते हैं, हर साल का ये सीन रहता है। तो इसीलिए एक सेफ साइड के लिए जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो पुलिस वहाँ पे लगी हुई है, वो लोग फोर बाय फोर गाड़ियों को ही सिर्फ अलाउ करते हैं। ये मान के चलिए जैसे कि आज स्नोफॉल हुआ, लाइव स्नोफॉल स्टार्ट हो गया, तो भाई वहाँ पे सिर्फ फोर बाय फोर गाड़ी को ही आगे जाने देंगे एंड अगले दो से तीन दिन तक यही चीज़ रहने वाली है। अगले दो से तीन दिन तक वो सिर्फ और सिर्फ फोर बाय फोर गाड़ियों को ही अलाउ करेंगे। तो इस चीज़ का आप लोग ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि जब भी वहाँ पे स्नोफॉल हो तो आप लोग दिमाग में चीज़ रख के चलिएगा कि आपको फोर बाय फोर गाड़ी ही हायर करनी पड़ेगी। And same as in case of Solang Valley, जब बिल्कुल ही पीक टाइम होता है स्नोफॉल का, ये मान लीजिए दिसंबर एंड हो गया या फिर जनवरी बिगिनिंग, जनवरी मिड, तब सोलांग वैली में भी बहुत ज़्यादा स्नो होती है। तो सोलांग वैली जाने की तरफ जो रास्ता होता है उसमें भी नॉर्मल गाड़ियों को बंद कर देते हैं जब बहुत स्नोफॉल होता है, तो सिर्फ फोर बाई फोर गाड़ियों को ही अलाउ किया जाता है। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद एक्सपीरियंस करी ये चीज़ें। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिएगा जब भी आप लोग अपना प्लान कर रहे हो ट्रिप, अगर उस टाइम पर स्नोफॉल, लाइव स्नोफॉल हो रहा है तो मेक श्योर कि आप लोग फोर बाई फोर गाड़ी को हायर करके चलिए, उससे कि कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको एक्सप्लोर करने में। So guys back to the point, Atal tunnel cross करने के बाद जब आप लोग लाहौल वैली पहुंच जाएंगे तो लाहौल वैली में चार से पाँच किलोमीटर आगे जाने के बाद आप लोगों को देखने को मिलता है सिसु विलेज, जो कि बहुत ही सुंदर सा गाँव है। यहाँ पे आप लोग सिसु लेक घूम सकते हैं एंड सिसु वाटरफॉल पे भी जा सकते हो, जो कि विंटर्स में अगर आप लोग विजिट कर रहे हो यानी कि मिड नवंबर के बाद, वो टोटली फ्रीज हो जाता है, उसकी एक अलग सुंदरता आपको देखने को मिलती है। मैंने इन सभी जगह की वीडियोस अपने चैनल के ऊपर डाल रखी हैं, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। तो गाइस ये हो गए Solang valley, Atal tunnel and Sissu. इसके अलग भी एक जगह है Manali के पास जो कि बहुत फेमस है। मैं बात कर रहा हूँ रोहतांग पास की, जो कि थर्टीन थाउजेंड फीट की हाइट पे पास बना हुआ है। गाइस देखिए, रोहतांग पास के लिए मैं अच्छे से आपको लोगों को बताना चाहूँगा कि ये सारा साल ओपन नहीं रहता है, ये तो हम सभी को पता है। ये ओपन होता है मई के आसपास ओपन होता है, जैसे रोड कंडीशंस के अकॉर्डिंगली। एंड पंद्रह नवंबर इसकी ऑफिशियल डेट है जो कि क्लोज होने की होती है। एंड पंद्रह नवंबर से पहले भी ये बंद हो जाता है जब भी मतलब you know heavy snowfall हो गया तो तो ये चीज़ रहती है। पंद्रह नवंबर के बाद आप लोग रोहतांग पास विजिट नहीं कर सकते हो। अगर आप लोग पंद्रह नवंबर से पहले जा रहे हो तो मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग रोहतांग पास जाइए और वहीं से आगे जब आप लोग जाएंगे तो आप अटल टनल वाली रोड पे पहुंच जाएंगे। इसमें एक चीज़ मैं ऐड ऑन कर दूं कि अटल टनल क्रॉस करके आप लोग चाहो कि रोहतांग पास चले जाओ तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो रोड वन वे है। मैंने ऑलरेडी वीडियोस में बता रखे हैं अपने पहले भी। तो रोहतांग पास पंद्रह नवंबर के बाद तो आप लोग विंटर्स में विजिट नहीं कर सकते हो। विंटर्स के लिए सोलांग वैली, अटल टनल, सिसु इतना ही है। सो गाइज ये तो थे Manali के टूरिस्ट पॉइंट्स, Manali के नियर बाय प्लेसेस जो कि आप लोग बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते अगर आप लोग Manali प्लान कर रहे हो तो। इसके अलावा भी बहुत सारी जगह है जो कि अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग विजिट कर सकते हैं, जैसे कि हमता वैली में सीथन विलेज, जहाँ पे कि इग्लू विलेज के नाम से भी जाना जाता है गाँव, जहाँ पे आपको बहुत सारे इग्लूज देखने को मिलते हैं जनवरी में। जनवरी मंथ में जब बहुत हैवी स्नो होती है तब आप लोग इग्लूज में स्टे भी कर सकते हैं, जिनका प्राइस रहता है five thousand to six thousand around per person एक रात के लिए, जिसमें मील्स इंक्लूडेड रहती हैं, वो कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह कराते हैं वो भी इंक्लूडेड होता है। तो एक अलग एक्सपीरियंस हो सकता है। अगर आप लोग चाहें तो वहाँ पे नॉर्मली भी घूमने के लिए जा सकते हैं, एक्सप्लोर करने के लिए। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, जब जनवरी में हैवी स्नो होती है वहाँ पे तो नॉर्मल गाड़ियों को अलाउ होता ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जिप्सी या फोर बाई फोर गाड़ियों को ही अलाउ होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा आप लोग कि हमता वैली सीथन अगर आप लोग प्लान कर रहे हो, वो भी जनवरी में स्नो के टाइम में, तो सिर्फ फोर बाई फोर गाड़ी ही जा सकती है। इसके अलावा आप लोग जा सकते हैं नग्गर विलेज, नग्गर कैसल आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर और शांत जगह है Manali के पास में।
और यहाँ पे जो नग्गर कैसल है, जो पहले के राजा महाराजा रूल करते थे, वो यहीं से रूल किया करते थे। तो बहुत ही रो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। अब तो ये होटल में कन्वर्ट कर दिया गया है। एंड यहाँ पे जब we met movie का एक सॉन्ग भी शूट हुआ था। बहुत ही सुंदर और खास जगह है ये। अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। तो गाइस इसी हिसाब से मैं आपको बोलूँगा Manali और आसपास की जगह एक्सप्लोर करने के लिए तीन दिन इनफ है। तीन दिन में आप लोग अच्छे से Manali और Manali के आसपास की जगह को एक्सप्लोर कर लेंगे। सो गाइस अब बात करते हैं होटल और टैक्सी के बारे में, जो कि एक मेजर क्वेश्चन रहता है कि भाई कैसे हम लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं एंड क्या होटल के प्राइसेस रहने वाले हैं। तो भाई मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आप लोग Manali फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कि आप लोग स्टे ढूंढिएगा या होटल लीजिएगा माल रोड के आसपास। उससे क्या होगा कि आप लोग जो आसपास के लोकेशन है, जैसे कि हिडिम्बा टेम्पल हो गया, वशिष्ठ टेम्पल हो गया, आपका नेचर पार्क हो गया, आपका क्लब हाउस हो गया, ओल्ड Manali, वो आप लोग ईजीली एक्सप्लोर कर पाएंगे। देखिए अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं Manali बहुत बार जा रखा हूँ एंड ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो Manali बहुत बार जा रखे हैं, तो वो लोग माल रोड के आसपास होटल लेना पसंद नहीं करते क्योंकि वहाँ पे थोड़ा भीड़ भाड़ होती है, मार्केट एरिया रहता है, तो इस वजह से भी। तो ऐसे केस में आपको सजेस्ट करूंगा आप लोग ओल्ड Manali की तरफ स्टे ले सकते हैं, वहाँ पे आपको थोड़ा आइसोलेशन देखने को मिलेगी। तो मेन बात यही है कि फर्स्ट टाइम अगर आप लोग Manali जा रहे हो तो माल रोड के आसपास ही आप लोग होटल लीजिएगा। अब बात करें प्राइस की, तो गाइस इस चीज़ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए प्राइस होटल के या टैक्सी के भी फिक्स नहीं रहते हैं, वो डिपेंड करता है किस सीजन में या किस टाइम में आप लोग ट्रैवल कर रहे हो। अगर आप लोग बिल्कुल पीक सीजन में आप लोग जा रहे हो तो भाई प्राइसेस बहुत हाई आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि अगर सीजन की बात करूँ, सीजन रहता है Manali में विंटर सीजन मान लीजिए पंद्रह दिसंबर, मिड दिसंबर मिड दिसंबर से लेके जनवरी एंड तक और फरवरी बिगिनिंग तक भी मान सकते हैं। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा हाई रहते हैं, specially December and new year के टाइम। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑफ सीजन में जब सीज़न नहीं होता, जो रूम आपको हज़ार पंद्रह सौ का मिलेगा वो आपको इस सीज़न के टाइम में मिल देखने को मिलता है तीन तीन हज़ार, साढ़े तीन तीन हज़ार रुपये तक। इस चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा। और same as in case of taxis, अगर हम बात करें टैक्सी की, let's suppose कि आप लोग सोलांग वैली तक की टैक्सी बुक करते हैं, ऑफ सीजन में जो टैक्सी वाला आपको चार्ज करेगा हज़ार से पंद्रह सौ रुपये ऑफ सीजन में सोलांग वैली तक के लिए, वही आपको सीजन में या बर्फ़ के टाइम पे बोल लीजिए, या फिर जो गर्मियों में भी सीजन रहता है, गर्मियों का सीजन मैं आपको बता देता हूँ वो रहता है मई से लेकर जून, मई जून के ये दो महीने होते हैं बहुत पीक टाइम रहते हैं, क्योंकि रोहतांग भी ओपन हो चुका होता है तब तो। तो ऑफ सीजन में जो प्राइजेज आपको सोलांग वैली के टैक्सी वाले चार्ज करेंगे हज़ार से पंद्रह सौ, वही आपको ढाई से तीन हज़ार रुपये चार्ज करेंगे पीक टाइम में, पीक सीजन में, चाहे विंटर हो चाहे आपका गर्मियों का सीजन हो। अटल टनल के केस में थोड़ा सा और एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा, क्योंकि अटल टनल में you know थोड़ा और आगे जाना पड़ता है। एक सबसे खास चीज़ भाई, अगर आप लोग स्नोफॉल के टाइम या स्नो के टाइम विजिट कर रहे हो एंड अगर आप लोग हायर करते हो फोर बाई फोर गाड़ी, वो थोड़ी सी और कॉस्टली पड़ जाती है। Let's suppose कि आप लोग फोर बाई फोर गाड़ी हायर करते हो, सोलांग वैली जा रहे हैं एंड आपको आगे अटल टनल की तरफ जाना है, तो वो आपसे चार से पाँच हज़ार रुपये मिनिमम मिनिमम इतना हायर करेंगे ही करेंगे एंड पीक सीजन में तो इससे भी ज़्यादा हायर कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आज जैसे कि अगर आप लोग सीथन विलेज या इग्लू विलेज जो बताया था मैंने, हमता वैली में जाते हो, पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये आपको जिप्सी वाले चार्ज करते हैं एंड इससे ज़्यादा भी कर ले तो कुछ कह नहीं सकते, डिपेंड करता है, थोड़ा बहुत तो बार्गेनिंग कर लेना, लेकिन ज़्यादा भी वो डाउन नहीं करेंगे रेट जिप्सी वालों को, क्योंकि वही एक टाइम होता है स्नो वाला कमाने का, और बाकी टाइम जिप्सी वालों को कोई पूछता नहीं है, स्नो सीजन में ही उनकी कमाई होती है। तो ये कुछ रेट्स रहते हैं। और होटल के मैंने आपको बता दिया पीक्स, अगर आप सीज़न के टाइम जा रहे हो तो मान के चलिए ढाई से तीन हज़ार रुपये में आपको होटल मिल जाएगा, एक अच्छा होटल। बाकी तो आप डिपेंड करता है कि आपकी कैसी you know necessary है, आपको लग्जरी में जाना है तो आप फिर और महंगा होता चला जाएगा। और ऑफ सीज़न में आपको होटल आराम से मिल जाते हैं। ऑफ सीज़न में तो पंद्रह सौ दो हज़ार को एक बहुत ही बेहतरीन होटल आपको देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखने वाली हैं। तो गाइस अगर हम मोटा मोटा अगर हम बात करें कि आप लोग मान लीजिए टैक्सी हायर करते हैं सोलांग वैली के लिए, अटल टनल के लिए एंड आपका जो Manali के लोकल पॉइंट्स हो गए सीजन के टाइम पे अगर हम बात करते हैं, तो ये आपको दो दिन में अच्छे से एक्सप्लोर करवा देगा। कोई भी टैक्सी वाला, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं, पाँच से छः हज़ार रुपये में लेगा डिज़ायर डिज़ायर वाला। ऑल्टो के लोगे तो ऑल्टो थोड़ी कम होगी, लेकिन वही अगर स्नोफॉल का केस होगा तो आपको फोर एफ फोर हायर करनी पड़ेगी, जो कि एक दिन के ही ले लेगा पाँच हज़ार के आसपास। तो वो चीज़ है, स्नो बर्फ़ देखने में अच्छी लगती है, एंजॉय करने में भी अच्छी लगती है, स्नोफॉल अच्छा लगता है, लेकिन फोर एफ फोर गाड़ी होनी चाहिए तभी आप उसको अच्छे से एंजॉय कर पाते हैं, नहीं तो जिप्सी वाले भाई खर्चा मोटा होता है उसमें फिर। एंड गाइज अगर आप लोग सोलो ट्रैवल कर रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप लोग शेयरिंग में जाइएगा। वहाँ पे शेयरिंग कैब्स भी चलती है जो शेयरिंग में लेके जाते हैं जिप्सी वाले। देखिए मेरे पास जो जिप्सी वालों के और जो टैक्सीज़ के नंबर है वो मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। एक जिप्सी वाले भैया हैं जो अपने जानकार हैं, मैं उनके साथ ही ट्रैवल करता हूँ, तो उनका नंबर मैं यहाँ पे लिख दूंगा। आप लोग अगर स्नोफॉल के टाइम पे जा रहे हो तो आप जिप्सी वाले भाई से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर आप लोग नॉर्मल टाइम पे जा रहे हो तो अपने एक भाई है जिनके साथ मैं ट्रैवल करता हूँ, उनकी टैक्सी अलग है, वो वो नॉर्मल गाड़ी है, जिप्सी नहीं है, उनका नंबर भी मैं मेंशन कर दूंगा। तो सिचुएशन के अकॉर्डिंगली आप लोग कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। एंड जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि सोलो ट्रैवल कर रहे हो तो आप शेयरिंग में जा सकते हैं। और यही अगर स्टे की बात करें तो आप लोग हॉस्टल्स में भी स्टे कर सकते हैं। सोलो ट्रैवलर्स के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। ओल्ड Manali की तरफ बहुत अच्छे अच्छे हॉस्टल्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आठ सौ सात सौ आठ सौ रुपये पर पर्सन मतलब आपको एक बेड मिल जाता है। तो और बहुत ही अच्छे हॉस्टल्स बने हैं Manali के अंदर। तो गाइस अब बात करते हैं सबसे मेन मुद्दे की, विंटर सीजन में अगर आपको ट्रैवल कर रहे हो तो स्नो स्नो कहाँ पे देख सकते हैं, स्नोफॉल कैसे एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो भाई एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, जो विंटर सीजन होता है नवंबर से स्टार्ट हो जाता है एंड ये रहता है आपका दिसंबर जनवरी फरवरी मिड तक मान लीजिए। इस विंटर सीजन के टाइम पे होता क्या है, जब भी बारिश हो रही होती है Manali में तो ये समझ लीजिए कि ऊपर जितनी हाइट वाली जगह है वहाँ पे हो रही है स्नोफॉल। तो ये एक सिंपल सा गणित मैं बोलूँगा इस चीज़ को लेकर। एंड अगर हम बात करें सोलांग वैली की, मैंने आपको जैसे कि बताया था कि मिड दिसंबर के बाद ही वहाँ पे तो स्नो देखने को मिलती है। इनिशियल दिनों में होता क्या है, सबसे पहले स्नो पड़ती है अटल टनल या ऊपर ऊपर की तरफ, फिर जैसे जैसे टाइम आता है विंटर्स बढ़ती है, मिड दिसंबर के बाद सोलांग वैली में भी आपको देखने को मिल जाती है। एंड अगर बात करें मेन Manali की, जैसे कि माल रोड हो गया, हिडिम्बा टेम्पल हो गया, यहाँ पे तो भाई जनवरी मान के चलिए, क्योंकि देखो स्नोफॉल पहले भी हो सकती है लेकिन वो टिकती नहीं है, जमने वाली बर्फ़ नहीं होती है। जो जमने वाली स्नो होती है ना मेन Manali में, जनवरी बिगिनिंग तो मान के चलो, उससे पहले तो अपने एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ भाई, उससे पहले तो आपको जमने वाली बर्फ़ तो नहीं देखने को मिलने वाली। तो ये चीज़ समझिए कि अगर आप लोग दिसंबर में जा रहे हो तो आप लोगों को अटल टनल की तरफ स्नो भी देखने को मिल जाएगी, अटल टनल क्रॉस करके कोकसर की तरफ मिल जाएगी, सीसू की तरफ मिल जाएगी। एंड अगर आप लोग जनवरी में आ रहे हो फिर तो आपको भाई हर जगह देखने को मिल सकती है, मन मेन Manali में भी आपको देखने को मिल जाएगी। एंड गाइस एक बोनस टिप और एक बोनस जगह आप लोगों को बताना चाहूँगा, स्पेशली स्नो लवर्स के लिए। अगर आप लोग Manali प्लान कर रहे हो मिड दिसंबर के बाद तो आप लोग जाओ Solang valley, and Solang valley से तीन किलोमीटर ऊपर आपको एक जगह देखने को मिलती है अंजनी महादेव। भाई ये जगह ऐसी है जहां पे Manali के अंदर सबसे ज़्यादा स्नो आपको देखने को मिलने वाली है। एंड गाइस मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो जगह है अंजनी महादेव, ये एक रिलीजियस प्लेस भी है। यहाँ पे जो शिवलिंग है विंटर्स के टाइम में थर्टी थर्टी फीट तक का शिवलिंग नेचुरली बन जाता है स्नो से। एंड यहीं पे अगर आप लोग गर्मियों में आओगे तो आप लोगों को देखने को मिलता है एक ऐसा शिवलिंग जहां प्रकृति खुद शिव जी का जलाभिषेक कर रही होती है, ऊपर से नेचुरली एक झरना बह रहा है जो कि सीधा शिवलिंग के ऊपर आ रहा है। तो यहाँ तक पहुंचने के लिए आप लोग सोलांग वैली आइए एंड then Solang valley से तीन किलोमीटर आप लोगों को ट्रैक करना होता है। ट्रैकिंग में आपको बोलूँगा, देखिए जब विंटर्स में आप लोग आते हैं स्नो बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, तो उस सीज़न में बर्फ़ के ऊपर ट्रैक करना पॉसिबल इतना ईजी नहीं हो पाता। तो उसके लिए आप लोग ए टी वी यहाँ पे जा सकते हैं, ए टी वी राइड पे जा सकते हैं। ए टी वी वाले चार्ज करेंगे, देखिए मैं आपको बताऊं, हज़ार से पंद्रह सौ रुपये। प्राइस तो आपको बहुत हाई बताएंगे, आपको बार्गेनिंग करनी पड़ेगी, लेकिन पंद्रह सौ रुपये एक ठीक अमाउंट है। पंद्रह सौ रुपये आप मान के चलिए पर पर्सन का आना और जाना, वो आपको लेके जाएंगे बर्फ़ में एंड फिर वो आपको लेके भी आएंगे। तो अंजनी महादेव नोट कर लो भाई, अंजनी महादेव ऐसी जगह जहाँ सबसे ज़्यादा स्नो देखने को मिलेगी। और ये जगह अभी भी काफ़ी लोगों को नहीं पता है, तो क्राउड भी यहाँ बहुत कम होता है। मोस्टली होता है क्या, सोलांग वैली लोग आते हैं और वहाँ जाके फिर you know activities वगैरह एंजॉय करते हैं एंड वहाँ जितनी स्नो होती है उसमें एंजॉय करके निकल जाते हैं। लेकिन जितनी स्नो आपको सोलांग वैली में देखने को मिलेगी ना, उससे चार गुना ज़्यादा आपको स्नो अंजनी महादेव पे देखने को मिलेगी, ये मैं आपको गारंटी से बता रहा हूँ। तो गाइज ये थे Manali के कुछ मेन टूरिस्ट पॉइंट्स, Manali के आसपास घूमने की जगह एंड होटल्स का मैंने आपको बता दिया है, टैक्सी का मैंने आपको बता दिया है और स्नोफॉल का भी आपको बता, एंड ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने I think share कर दी हैं। आप लोगों को कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड अच्छा एक चीज़ और मेरे को बतानी थी आपको, ये तो थी Manali के आसपास घूमने की जगह, एंड कुछ जगह ऐसी भी है जो लोग एक्सप्लोर करते हैं Manali की you know seventy to eighty kilometres के आसपास पड़ती हैं। जैसे कि सबसे फेमस आता है Kasol and Manikaran Sahib. Most of the cases में लोग क्या करते हैं, सीधा पहले Manali चले जाते हैं एंड जब वापसी अपने आ रहे होते हैं तो वो कसोल और मणिकरण साहिब चले जाते हैं। कसोल एक बहुत ही फेमस जगह है पार्टी वार्टी के लिए, जिनको पार्टी करना पसंद है, कैंपिंग करना पसंद है, वो लोग कसोल जाके वहाँ पे एक नाइट स्टे कर सकते हैं। और अगर बात करें मणिकरण साहिब की, तो मणिकरण साहिब को तो इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है ही नहीं। अगर रोड कंडीशंस की बात करूं तो भाई ये जो लैंडस्लाइड हुई थी इसके बाद रोड कंडीशंस ख़राब हुई थी, बट स्टिल वहाँ पे काम चल रहा है बहुत स्पीड से। एंड अभी तो भाई करंट सिचुएशन ये है कि आप लोग ईजिली ट्रैवल कर सकते हो, कच्चे पैचेस हैं दो तीन लेकिन वो मैनेजेबल हैं।
तो मणिकरण साहिब जा सकते हैं, कसोल जा सकते हैं। एंड गाइस अगर आप लोगों के पास टाइम है तो कसोल जाके आप लोग खीरगंगा ट्रैक कर सकते हो। बहुत ही फेमस ट्रैक है ये, ऊपर माउंटेन टॉप पे जाके वहाँ पे लोग कैंपिंग करते हैं एंड वहाँ पे गर्म पानी का कुंड है। तो गाइस खीरगंगा एक बहुत अच्छी जगह है, मैंने खुद भी मतलब किया हुआ है ट्रैक। तो डिपेंड करता है आप लोगों के पास कितने दिन है। अगर आप लोगों के पास एक्स्ट्रा डेज हैं तो आप लोग आत वापसी आते हैं मणिकरण कसोल एक्सप्लोर कर सकते हैं। देखिए अगर आप लोगों के पास सिर्फ तीन से चार दिन का टाइम है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा आप लोग Manali जाइए, एक दिन Manali के लोकल पॉइंट्स घूमिए, एक दिन आप लोग एक्सप्लोर करिए Solang Valley, Atal Tunnel, Sissu, and वापसी आते हुए आप लोग कसोल मणिकरण साहिब एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये एक आइडियल you know एक बनता है टूर पैकेज बोल सकते हैं इसको आप। इस तरीके से आप लोग अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो तो I hope कि मैंने सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी होगी। देखिए गाइस होता क्या है, Manali और Manali के आसपास को लेकर बहुत सारी चीज़ें हैं बताने के लिए। हो सकता है कि मैं कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे से मिस हो गई है बतानी, आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे डी एम कर सके पूछ सकते हैं, मैं वहाँ भी डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगा। एंड एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि भाई अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि विंटर सीजन आ रहा है। विंटर सीजन में मेरे बहुत सारे प्लान्स हैं जहाँ पे मैं अलग अलग जगह जाके ऐसी ऐसी जगह एक्सप्लोर करने वाला हूँ जो कि you know एकदम एक्सट्रीम विंटर हो जाएगा सीज़न। तो बहुत सारे प्लान्स हैं, आने वाली वीडियोस में आपको देखने को मिल जाएंगे। सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर दो और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और कमेंट से पूछ लेना कुछ पूछना हो तो, और बता दो भाई कमेंट्स में वीडियो कैसे लगी, Manali कैसा लगा आपको बता दो। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई और धमाकेदार कंटेंट और जगह के साथ। तब तक के लिए बहुत ध्यान रखिए अपना, खुश रहो, ट्रैवल करते रहो और विंटर सीजन आ रहा है, किसका वेट कर रहे हो, प्लान बनाओ, Manali जाओ, स्नोफॉल एक्सपीरियंस करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।